नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक ratios के प्रूफ वाले क्वेश्चंस करेंगे। इस वीडियो के पहले मैंने दो वीडियो और बना रखा है जिसमें मैंने प्रूफ वाले क्वेश्चंस को सॉल्व कराया है। उन दोनों वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। मैं चाहता हूं आप लोग उन दोनों वीडियो को जरूर जाकर देखें। इस वीडियो में हम लोग टोटल 10 प्रूफ वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जो कि काफ़ी टिपिकल होने वाले हैं। और मैं चाहता हूं कि आप लोग ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो से रिलेटेड जितने भी फॉर्मूले हैं उन्हें अच्छे से याद कर लें और साथ में ही अलजेब्रा के भी फॉर्मूले याद कर लें, क्योंकि उनकी भी ज़रूरत क्वेश्चन सॉल्व करने में पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले क्वेश्चन में हमें प्रूफ करना है कि tan theta plus sec theta minus one divided by tan theta minus sec theta plus one equal होगा one plus sine theta divided by cos theta के। तो हम लोग इसके लिए पहले एल एच एस लेंगे। तो हमने एल एच एस ले लिया है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस वन की जगह sec square theta minus tan square theta put करेंगे, क्योंकि हम लोग जानते हैं sec square theta minus tan square theta one के इक्वल होता है। तो इस वन के जगह हम लोग लिखेंगे sec square theta minus tan square theta, ठीक, इक्वल टू। अब ध्यान से देखिए, इस tan theta plus sec theta को हम लोग रिवर्स ऑर्डर में लिख सकते हैं sec theta plus tan theta, ठीक, ऐसा लिख सकते हैं। माइनस, यहाँ देखिए लिखा हुआ है sec square theta minus tan square theta, that is a square minus b square. तो a square minus b square हम लोग जानते हैं a plus b a minus b के इक्वल होता है। तो इसके जगह हम लोग लिखेंगे a plus b that is sec theta plus tan theta, फिर a minus b that is sec theta minus tan theta, ठीक, whole divided by tan theta minus sec theta plus one. अब ध्यान से देखिए, ऊपर हमारे पास दो टर्म है, एक टर्म ये है और दूसरा टर्म ये है, ठीक। हम लोग देख सकते हैं कि इन दोनों टर्म्स में sec theta plus tan theta common आ रहा है, ठीक। तो हम लोग sec theta plus tan theta common ले लेंगे, ठीक, sec theta plus tan theta हमने क्या किया है, कॉमन ले लिया है, ठीक। अब ध्यान से देखिए, इस टर्म से sec theta plus tan theta हटा लेंगे तो क्या बचेगा, वन, फिर बीच में माइनस का साइन, इन दो, इस टर्म से हम लोग sec theta plus tan theta हटा लिए हैं, तो क्या बचेगा, sec theta minus tan theta, क्योंकि आगे माइनस का साइन है तो हम लोग ब्रैकेट लगाएंगे, sec theta minus tan theta, ठीक, whole divided by tan theta minus sec theta plus one, ठीक। और जैसे ही ये ब्रैकेट ओपन करेंगे ये माइनस सेक थीटा हो जाएगा और ये प्लस टेन थीटा, ठीक। अब ध्यान से देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है वन, यहाँ पे भी लिखा हुआ है वन, यहाँ लिखा हुआ है माइनस सेक थीटा, यहाँ पे भी लिखा हुआ है माइनस सेक थीटा, यहाँ लिखा हुआ है प्लस टेन थीटा, यहाँ पे लिखा हुआ है प्लस टेन थीटा, यानी ये दोनों टर्म्स सेम है। इसका मतलब ये दोनों ही टर्म्स कैंसिल हो जाएंगे। तो क्या बचेगा हमारे पास, sec theta plus tan theta, ठीक। लेकिन हमें जो प्रूफ करना है उसमें साइन थीटा और कॉस थीटा दिया हुआ है। इसका मतलब हम लोग सेक और टेन थीटा को पहले साइन और कॉस में ब्रेक करेंगे। तो सेक थीटा क्या होता है, वन बाई कॉस थीटा, ठीक, प्लस टेन थीटा क्या होता है, sine theta by cos theta, ठीक। अब हम लोग क्या कर सकते हैं कि हमें दिख रहा है ये दोनों फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर सेम है, यानी हम लोग इसे डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं। क्या जाएगा नीचे कॉस थीटा, ऊपर क्या जाएगा वन प्लस साइन थीटा, और यही हमारा आर एच एस है, यानी हमारा प्रूफ कंप्लीट हुआ। इस क्वेश्चन में टिपिकल पॉइंट ये था कि हमें किसी तरह वन को sec square theta minus tan square theta लिखना था, उसके बाद इसको a plus b a minus b के फॉर्म में ब्रेक करना था। जैसे ही हमने ब्रेक किया आधे से ज़्यादा चीज़ें कैंसिल हो गई और फाइनली सॉल्व होकर हमारा प्रूफ मिल गया। तो सेकेंड क्वेश्चन में हमें प्रूफ करना है कि cot theta plus cosec theta minus one divided by cot theta minus cosec theta plus one equal होगा one plus cos theta divided by sine theta के, ठीक। तो फिर से ध्यान से देखिए, ये क्वेश्चन पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, ठीक। तो आप लोग चाहें तो वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को ट्राई कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एल एच एस लेंगे। तो हमने एल एच एस ले लिया है, ठीक। फिर से वही करेंगे, यहाँ पे इस वन की जगह हम लोग cosec square theta minus cot square theta लिख देंगे, ठीक, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि cosec square theta minus cot square theta one के ही इक्वल होता है, ठीक। अब हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों टर्म्स को रिवर्स ऑर्डर में लिखेंगे, क्योंकि बीच में प्लस है तो कोई ऐसा फर्क पड़ेगा नहीं। यानी क्या आ जाएगा cosec theta plus cot theta, ठीक, टू प्लस थ्री या थ्री प्लस टू एक ही बात है। फिर बीच में माइनस यहाँ देखिए लिखा हुआ है cosec square theta minus cot square theta, that is a square minus b square. तो a square minus b square का फॉर्मूला क्या होता है, a plus b a minus b. तो हम लोग इसके जगह क्या लिखेंगे, a plus b that is cosec theta plus cot theta, ठीक, ब्रैकेट क्लोज, फिर a minus b that is cosec theta minus cot theta whole divided by denominator that is cot theta minus cosec theta plus one. ठीक, हमें साफ साफ दिख रहा है कि ऊपर एक टर्म है और यहाँ पे भी एक टर्म है, इन दोनों टर्म में cosec theta plus cot theta common आ रहा है, तो हम लोग cosec theta plus cot theta common ले लेंगे। इस टर्म से cosec theta plus cot theta हटाएंगे तो क्या बचेगा, वन, बीच में माइनस। इस टर्म से cosec theta plus cot theta हटाएंगे तो क्या बचेगा, cosec theta minus cot theta. लिखेंगे ब्रैकेट लगा के cosec theta minus cot theta. ठीक, ब्रैकेट लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आगे माइनस का साइन है। Whole divided by cot theta minus cosec theta plus one. अब हम लोग ये जैसे ही माइनस ओपन करेंगे तो ये minus cos theta minus cosec theta हो जाएगा और ये प्लस कॉट थीटा हो जाएगा। अब ध्यान से देखिए, यहाँ वन लिखा हुआ है, यहाँ वन लिखा हुआ है, minus cosec theta minus cosec theta plus cot theta plus cot theta, यानी ये दोनों टर्म्स सेम है, सेम है तो कैंसिल हो जाएंगे। ठीक, क्या बचेगा हमारे पास, सिर्फ cosec theta plus cot theta. क्योंकि हमें प्रूफ में कॉस और साइन लाना है तो हमें पहले इन दोनों को कॉस और साइन में बदलना होगा। तो हम लोग जानते हैं cosec theta one by sine theta होता है, cot theta cos theta by sine theta होता है। अब ये दोनों ऐसे फ्रैक्शन हैं जिनमें डिनोमिनेटर सेम है, तो हम लोग डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं। तो क्या आ जाएगा नीचे साइन थीटा, ऊपर क्या आ जाएगा वन प्लस कॉस थीटा। तो यही आर एच एस है, इसलिए हमारा प्रूफ कंप्लीट हुआ। तो थर्ड क्वेश्चन में हमें प्रूफ करना है कि one by sec theta plus tan theta minus one by cos theta equal होगा one by cos theta minus one by sec theta minus tan theta के। ठीक, तो हम लोग एल एच एस ले लेंगे। तो हमने एल एच एस ले लिया है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस वन बाई कॉस थीटा को सेक थीटा में बदल देंगे और इस टर्म को रैशनलाइज करेंगे। ठीक, इसका मतलब हम लोग लिखेंगे one by sec theta plus tan theta Multiply by sec theta minus tan theta divide by sec theta minus tan theta. क्या किया हमने, इस प्लस की जगह माइनस लिखा है और ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया है, ठीक। Minus one by cos theta की जगह हम लोग सेक थीटा लिखेंगे, ठीक। अब ध्यान से देखिए, वन में sec theta minus tan theta multiply होगा तो sec theta minus tan theta आ जाएगा। डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, a plus b a minus b. तो a plus b a minus b का फॉर्मूला क्या होता है, a square minus b square. तो ए स्क्वायर मतलब सेक स्क्वायर थीटा, बीच में माइनस बी स्क्वायर मतलब टेन स्क्वायर थीटा, ठीक, और ये minus sec theta as it is, ठीक। Sec square theta minus tan square theta क्या होता है, वन होता है, ठीक, और वन नीचे लिखने का कोई मतलब ही नहीं है, ठीक, इसको हम लोग हटा देंगे, ठीक। अब आप लोग देख रहे हैं आया है sec theta minus tan theta minus sec theta. अब आप में से 90% बच्चे क्या करेंगे, इस माइनस सेक थीटा और सेक थीटा को काट देंगे। अगर आपने इस माइनस सेक थीटा और सेक थीटा को कैंसिल कर दिया तो फिर कितना भी आप ट्राई करिए प्रूफ नहीं हो पाएगा, ठीक। हम लोग क्या करेंगे, इस वाले सेक थीटा को ऐसे ही रहने देंगे और इन दोनों टर्म में हमें साफ साफ दिख रहा है माइनस कॉमन आ रहा है, तो माइनस कॉमन ले लेंगे। जैसे ही माइनस कॉमन लेंगे तो क्या आ जाएगा, tan theta plus sec theta, दोनों के पास से माइनस हट जाएगा, ठीक। Tan theta plus sec theta को हम लोग उल्टा करके लिख सकते हैं sec theta plus tan theta, बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक। लेकिन हमें प्रूफ में लाना है sec theta minus tan theta, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे, ऊपर नीचे sec theta minus tan theta से मल्टीप्लाई कर देंगे, ऊपर भी करेंगे और नीचे भी, ठीक। अब देखिएगा क्या होगा, इस सेक थीटा को चाहें तो हम लोग वन बाई कॉस थीटा लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, बीच में माइनस का साइन। अब ध्यान से देखिए, यहाँ लिखा हुआ है ए प्लस बी, यहाँ लिखा हुआ है ए माइनस बी, तो a plus b a minus b क्या हो जाएगा, a square minus b square. A square मतलब sec square theta minus b square मतलब टेन स्क्वायर थीटा, ठीक, whole divided by sec theta minus tan theta.
क्योंकि यहाँ पे डिवाइडेड बाय वन है, sec theta minus tan theta. ठीक, हम लोग जानते हैं sec square theta minus tan square theta one के इक्वल होता है। ठीक, अब देखिएगा जादू, यहाँ पे हम लोग वन लिखेंगे और हमारा प्रूफ कंप्लीट। दिख रहा है, ये आर एच एस के इक्वल है, हेंस प्रूव्ड। तो आपने ट्रिक समझा, इस सेक थीटा को इस माइनस सेक थीटा से कैंसिल नहीं करना है, नहीं तो आप लोग बर्बाद हो जाएंगे। तो फोर्थ क्वेश्चन में हमें प्रूफ करना है कि one by cosec theta minus cot theta minus one by sine theta is equal to one by sine theta minus one by cosec theta plus cot theta. ठीक, तो ये पिछले क्वेश्चन की ही तरह है। तो अब मैं चाहता हूँ आप लोग वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को जरूर ट्राई करें। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एल एच एस लेंगे। तो हमने एल एच एस ले लिया है। हम लोग क्या करेंगे, पहले इस वन बाई साइन थीटा को कॉसेक थीटा में बदल सकते हैं। ठीक, और इस one by cosec theta minus cot theta को हम लोग रैशनलाइज करेंगे। ठीक, क्या हो जाएगा, one by cosec theta minus cot theta, ठीक, multiply by cosec theta plus cot theta, क्योंकि यहाँ पे माइनस है, divided by cosec theta plus cot theta, ठीक, माइनस ये वन बाई साइन थीटा की जगह हम लोग कोसेक थीटा लिख देंगे। ठीक, अब देखिए क्या होगा, ये cosec theta plus cot theta इस वन में मल्टीप्लाई होकर देगा cosec theta plus cot theta, ठीक, whole divided by a minus b a plus b, that is a square minus b square. तो ए स्क्वायर मतलब कोसेक स्क्वायर थीटा, ठीक, बीच में माइनस बी स्क्वायर मतलब कॉट स्क्वायर थीटा, ठीक, फिर ये माइनस कोसेक थीटा। अब ध्यान से देखिए, cosec square theta minus cot square theta ये वन के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं ये फॉर्मूला होता है। और cosec theta plus cot theta divided by one, इसका मतलब डिनोमिनेटर से हम लोग वन हटा सकते हैं। तो अगर आपने इस कॉसेक थीटा और इस माइनस कॉसेक थीटा को कैंसिल कर, कैंसिल कर दिया तो आप लोग बर्बाद हो जाएंगे। ठीक, यानी आपका प्रूफ नहीं आ पाएगा। तो हम लोग इस कॉसेक थीटा को ऐसे ही रहने देंगे, परेशान न करिए, परेशान नहीं करेंगे। ठीक, बीच में plus cot theta minus cosec theta को लिख लेंगे एक ब्रैकेट में, cot theta minus cosec theta. हम लोग टर्मिनोलॉजी जानते हैं कि cosec theta minus cot theta होता है, लेकिन यहाँ क्या लिखा हुआ है, cot theta minus cosec theta. ठीक, तो इसको उल्टा करेंगे, और क्योंकि बीच में माइनस है तो जैसे ही उल्टा करेंगे आगे माइनस आ जाएगा। ठीक, तो अब हम लोग इसको उल्टा कर सकते हैं। क्या लिखेंगे, cosec theta minus cot theta. हमने उल्टा किया है cot theta minus cosec theta का, क्योंकि बीच में माइनस है तो जैसे ही उल्टा करेंगे तो यहाँ पे माइनस लग जाएगा। ठीक, अभी भी देख सकते हैं आप लोग हमारा प्रूफ कंप्लीट नहीं हुआ है। हमारे प्रूफ में आरएचएस में वन बाई करके cosec theta plus cot theta है, लेकिन यहाँ पे क्या है, cosec theta minus cot theta, इसको हम लोग रैशनलाइज करेंगे। ठीक, तो ऊपर नीचे यानी हम लोग cosec theta plus cot theta से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक, cosec theta plus cot theta. ठीक, यहाँ कुछ नीचे कुछ भी नहीं है, मतलब वन है। इस कॉसेक थीटा को हम लोग चाहें तो वन बाई साइन थीटा बड़े आराम से लिख सकते हैं। ठीक, बीच में माइनस का साइन, यहाँ देखिए a minus b a plus b. ठीक, a minus b a plus b क्या होता है, a square minus b square, तो यहाँ क्या जाएगा cosec square theta a square, बीच में माइनस बी स्क्वायर मतलब कॉट स्क्वायर थीटा। ठीक, whole divided by cosec theta plus cot theta one में मल्टीप्लाई होगा तो cosec theta plus cot theta हो जाएगा, that is cosec theta plus cot theta. ठीक, अब देखिए जादू, cosec square theta minus cot square theta हम लोग जानते हैं वन के इक्वल होता है, इसकी जगह हम लोग वन लिख देंगे। अब आबरा का डाबरा, ध्यान से देखिए, यही हमारा आरएचएस है, यानी हमारा प्रूफ कंप्लीट हुआ, हेंस प्रूव्ड। तो फिफ्थ क्वेश्चन में हमें प्रूफ करना है कि cosec theta minus sine theta multiply by sec theta minus cos theta equal होगा one by tan theta plus cot theta के। तो हम लोग फिर से एलएचएस ले लेंगे। तो हमने एलएचएस ले लिया है, हमें साफ साफ दिख रहा है कि हमें आरएचएस में टेन और कॉट लाना है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इस कॉसेक और सेक को साइन और कॉस में बदलेंगे। ठीक, तो कॉसेक की जगह क्या लिखेंगे हम लोग, one by sine theta minus sine theta, फिर इस सेक थीटा की जगह हम लोग लिखेंगे वन बाई कॉस थीटा, ठीक, माइनस कॉस थीटा। ठीक, अब ध्यान से देखिए, यहाँ नीचे वन लिखा हुआ है, यहाँ भी नीचे वन लिखा हुआ है, तो हम लोग इन दोनों फ्रैक्शन को सॉल्व कर सकते हैं। ये वन इस वन में मल्टीप्लाई होगा तो वन देगा, बीच में माइनस, ये साइन थीटा ये साइन थीटा मल्टीप्लाई होंगे तो साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, divided by one multiply by sine theta that is sine theta. ठीक, सिमिलरली हम लोग यहाँ पे भी करेंगे, one multiply by one one, बीच में minus cos theta multiply by cos theta that is cos square theta divided by cos theta multiply by one क्या आएगा, कॉस थीटा। ठीक, one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा, तो इसकी जगह हम लोग कॉस स्क्वायर थीटा लिख देंगे डिवाइडेड बाई साइन थीटा। ठीक, multiply by one minus cos square theta क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा, इसकी जगह हम लोग साइन स्क्वायर थीटा लिख देंगे और ये cos theta as it is.
ठीक, अब ध्यान से देखिए, ये कॉस थीटा इस कॉस कॉस स्क्वायर थीटा को कैंसिल कर देगा, ये साइन थीटा इस साइन स्क्वायर थीटा को कैंसिल कर देगा, तो एक कॉस थीटा बचेगा और एक साइन थीटा, और नीचे वन बचेगा, क्योंकि ये कॉस थीटा एक कॉस थीटा को कट कर देगा, एक साइन थीटा एक साइन थीटा को कैंसिल कर देगा। ठीक, इस वन के जगह हम लोग चाहें तो देखिए क्या लिख सकते हैं। पहले ऊपर लिखेंगे cos theta sine theta divided by, इस वन के जगह हम लोग लिखेंगे sine square theta plus cos square theta. लेकिन ध्यान से देखिए, हमें प्रूफ में टेन और कॉट लाना है, तो टेन और कॉट कैसे आएगा? इसके लिए हम लोग इस कॉस थीटा साइन थीटा को इसके नीचे लेके आएंगे। देखिए कैसे आएगा, यही ट्रिक है। अगर इसको हटाएंगे यहां से तो यहाँ वन बच जाएगा, divided by sine square theta plus cos square theta ऐसे ही रहेगा, sine square theta plus cos square theta, ठीक, और ये कॉस थीटा साइन थीटा इसके नीचे आ जाएगा। ठीक, यही ट्रिक है यहाँ पे। अगर इसको आप नीचे लेके नहीं आएंगे तो आपका प्रूफ कंप्लीट नहीं हो पाएगा। अब देखिए, ये नीचे वाला फ्रैक्शन को हम लोग सेपरेट कर देंगे, ऊपर वन रहेगा एज इट इज, नीचे देखिए, नीचे हम लोग बवाल मचाएंगे। ठीक, that is sine square theta, ये कॉस थीटा साइन थीटा इस साइन स्क्वायर थीटा के पास आएगा, क्या जाएगा कॉस थीटा साइन थीटा, ठीक, बीच में प्लस ये cos theta sine theta cos square theta के पास भी जाएगा, क्या जाएगा cos square theta divided by cos theta sine theta, ठीक, is equal to one ऊपर ऐसे ही ऐसे ही ये साइन थीटा एक साइन थीटा को कैंसिल कर देगा, क्या बचेगा एक साइन थीटा और नीचे कॉस थीटा तो बचा ही रह जाएगा। ठीक, फिर बीच में प्लस एक कॉस थीटा एक कॉस थीटा को कैंसिल कर देगा, तो क्या बचेगा cos theta divided by sine theta. हम लोग जानते हैं sine theta by cos theta tan theta के इक्वल होता है, तो इसकी जगह हम लोग टेन थीटा लिख देंगे। ठीक, plus cos theta by sine theta हम लोग जानते हैं कॉट थीटा होता है, इसके जगह हम लोग कॉट थीटा लिख देंगे। और ध्यान से देखिए, यही हमारा आर एच एस है, इसका मतलब हमारा प्रूफ कंप्लीट हुआ। तो सिक्स्थ क्वेश्चन में हमें प्रूफ करना है कि सेक ए ब्रैकेट में one minus sine A multiply by sec A plus tan A equal होगा वन के। ठीक, ये दिखने में तो बहुत बड़ा लग रहा है लेकिन बहुत ही आसान क्वेश्चन है। ठीक, तो इसके लिए हम लोग पहले एल एच एस ले लेंगे। तो हमने एल एच एस ले लिया है। ठीक, हम लोग क्या करेंगे, इस सेक ए के जगह सिर्फ इसी सेक ए के जगह वन बाई कॉस ए लिखेंगे। ठीक, वन माइनस साइन ए, ठीक, और ये वाला टर्म एज इट इज।
अब हम लोग क्या करेंगे, इस वन बाई कॉस ए को इस ब्रैकेट के अंदर भेज देंगे, ठीक। भेजने का सेंस क्या है, मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक। तो ये one by cos A one में मल्टीप्लाई होगा तो ऑब्वियस सी बात है वन बाई कॉस ए ही रहेगा, ठीक। बीच में minus one by cos A sine A में मल्टीप्लाई होगा तो क्या आ जाएगा, sine A by cos A, ठीक। इसमें तो कोई डाउट नहीं है। ये sec A plus tan A ऐसे ही रहेगा, क्या हो जाएगा, sec A plus tan A, ठीक। अभी जादू देखिएगा आप लोग क्या होता है। वन बाई कॉस ए क्या होता है, sec A minus sine A by cos A क्या होता है, टेन ए, ठीक। Sec A plus tan A को हम लोग एज इट इज लिख देंगे, ठीक। आप लोगों को अब साफ साफ दिख रहा होगा कि होने क्या वाला है, ठीक। ध्यान से देखिए, A minus B A plus B ये चीज लिखी हुई है। A minus B A plus B क्या होता है, A square minus B square. A square मतलब क्या, सेक स्क्वायर ए, ठीक, बीच में माइनस बी स्क्वायर मतलब क्या, टेन स्क्वायर ए, ठीक है, जाएगा टेन स्क्वायर ए, ठीक। Sec square A minus tan square A किसके इक्वल होता है, वन के, और यही हमारा आर एच एस है, यानी हमारा प्रूफ कंप्लीट होता है। तो सेवेंथ क्वेश्चन में हमें प्रूफ करना है कि one plus tan square theta one minus sine theta one plus sine theta equal होगा वन के। तो आप लोग चाहें तो वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को ट्राई कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एल एच एस लेंगे। तो हमने एल एच एस ले लिया है, ठीक। अब हम लोग क्या करेंगे, इस टेन स्क्वायर थीटा की जगह sine square theta by cos square theta लिख देंगे, क्योंकि हम लोग जानते हैं टेन थीटा इक्वल होता है sine theta by cos theta के, ठीक। तो ध्यान से देखिए, टेन स्क्वायर थीटा की जगह हमने sine square theta by cos square theta लिख दिया है, ठीक। इस ब्रैकेट में हम लोग एलसीएम लेंगे, ठीक। इस वन के नीचे वन लिख दीजिए। अब कॉस स्क्वायर थीटा इस वन में मल्टीप्लाई होगा तो क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा। ये one sine square theta multiply होगा तो क्या आ जाएगा, sine square theta divided by ये कॉस स्क्वायर थीटा वन में मल्टीप्लाई होगा तो क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक। यहाँ देखिए A minus B A plus B लिखा हुआ है, तो A minus B A plus B का फॉर्मूला क्या होता है, A square minus B square. A square मतलब वन का स्क्वायर बीच में माइनस बी स्क्वायर मतलब साइन थीटा का स्क्वायर, साइन थीटा का स्क्वायर मतलब साइन स्क्वायर थीटा। वन का स्क्वायर क्या होगा, वन ही होगा, ठीक। अब देखिए cos square theta plus sine square theta ये वन के इक्वल होता है, इसकी जगह हम लोग वन लिख देंगे, divided by cos square theta multiply by one minus sine square theta cos square theta के इक्वल होता है, इसकी जगह हम लोग कॉस स्क्वायर थीटा लिख देंगे। ध्यान से देखिए ये कॉस स्क्वायर थीटा ये कॉस स्क्वायर थीटा कैंसिल हो गए, क्या बचेगा सिर्फ वन, और यही हमारा आर एच एस है, यानी हमारा प्रूफ कंप्लीट होता है।
तो एट्थ क्वेश्चन में हमें प्रूफ करना है कि cosec theta minus sine theta, sec theta minus cos theta, tan theta plus cot theta equal होगा वन के। ठीक, तो ये भी क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप लोग चाहें तो वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को ट्राई कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पहले एल एच एस लेंगे। अब हम लोग इस एल एच एस में जहाँ जहाँ भी कॉसेक, सेक और टेन और कॉट है वहाँ वहाँ पे हम लोग साइन कॉस लिख देंगे। ठीक, कॉसेक थीटा की जगह हम लोग लिखेंगे वन बाई साइन थीटा, ठीक, माइनस साइन थीटा। इस सेक थीटा की जगह हम लोग लिखेंगे one by cos theta minus cos theta. ठीक, इस टेन थीटा की जगह हम लोग लिखेंगे sine theta by cos theta, ठीक, प्लस कॉट थीटा की जगह हम लोग लिखेंगे cos theta by sine theta. तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे नीचे वन, यहाँ पे नीचे वन, ठीक, one multiply by one one, बीच में minus sine theta multiply by sine theta sine square theta, ठीक, divided by sine theta multiply by one sine theta, one multiply by one one, बीच में minus cos theta multiply by cos theta cos square theta divided by cos theta multiply by one cos theta. ये साइन थीटा इस साइन थीटा मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा, फिर बीच में प्लस ये कॉस थीटा इस कॉस थीटा मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, cos square theta divided by cos theta multiply by sine theta, ठीक, एज इट इज। ध्यान से देखिए, one minus sine square theta cos square theta हो जाएगा डिवाइडेड बाई साइन थीटा, ठीक, multiply by one minus cos square theta sine square theta हो जाएगा, ठीक, डिवाइडेड बाई कॉस थीटा, ठीक, multiply by sine square theta plus cos square theta क्या होता है, one divided by cos theta sine theta, ठीक। अब ध्यान से देखिएगा, एक साइन थीटा और ये साइन थीटा मिलके साइन स्क्वायर थीटा हो जाएंगे और इससे कैंसिल हो जाएंगे। ये कॉस थीटा ये कॉस थीटा मिलके कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा और इसको कैंसिल कर देगा, यानी हमारे पास सिर्फ बचेगा वन, और यही आर एच एस भी है, यानी हमारा प्रूफ कंप्लीट होता है। तो नाइन्थ क्वेश्चन में हम लोग प्रूफ करेंगे कि cot theta minus tan theta equal होगा two cos square theta minus one divided by sine theta cos theta के। तो इसके लिए हम लोग फिर से एल एच एस लेंगे। तो हमने एल एच एस ले लिया है, ठीक, क्योंकि हमें आर एच एस में सिर्फ कॉस साइन ही दिख रहा है तो हम लोग इस कॉट और टेन को साइन और कॉस में बदलेंगे, ठीक। तो कॉट थीटा क्या होता है, cos theta by sine theta, बीच में माइनस टेन थीटा क्या होता है, sine theta by cos theta. अब हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों फ्रैक्शन को ऐड करेंगे तो कॉस थीटा इस कॉस थीटा में मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्या जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक, बीच में माइनस, ये साइन थीटा इस साइन थीटा मल्टीप्लाई होगा, क्या जाएगा sine square theta divided by ये कॉस थीटा इस साइन थीटा मल्टीप्लाई होगा, क्या जाएगा साइन थीटा कॉस थीटा, ठीक। अब आप लोग देख सकते हैं आरएचएस में कहीं साइन स्क्वायर थीटा नहीं है, ठीक, तो इस साइन स्क्वायर थीटा को हम लोग हटाएंगे। कैसे हटाएंगे देखते हैं, ठीक। इस साइन स्क्वायर थीटा की जगह हम लोग लिख सकते हैं one minus cos square theta, ठीक, क्योंकि हम लोग जानते हैं ये फॉर्मूला होता है, ठीक, जाएगा नीचे साइन थीटा कॉस थीटा, ठीक। अब हम लोग क्या करेंगे, इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे, ठीक, तो क्या जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ये माइनस वन के पास जाएगा तो माइनस वन, ये माइनस ये माइनस मिलके plus cos square theta whole divided by sine theta cos theta, ठीक। Cos square theta plus cos square theta मिलके टू कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक, ये minus one as it is whole divided by sine theta cos theta, ठीक, और ये हमारा प्रूफ कंप्लीट हुआ क्योंकि यही आर एच एस है, ठीक।
तो टेंथ क्वेश्चन में हमें प्रूफ करना है कि sec theta minus one divided by sec theta plus one equal होगा sine theta by one plus cos theta का होल स्क्वायर के, ठीक। तो हम लोग पहले क्या करेंगे, एल एच एस ले लेंगे। तो हमने एल एच एस ले लिया है। अब हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि हमें दिख रहा है आर एच एस में कहीं भी सेक थीटा नहीं है, तो हम लोग इस सेक थीटा को पहले वन बाई कॉस थीटा में बदल देंगे, यानी सेक थीटा की जगह लिखेंगे हम लोग वन बाई कॉस थीटा, ठीक, माइनस वन डिवाइडेड बाई इस सेक थीटा की जगह हम लोग लिखेंगे वन बाई कॉस थीटा, ठीक, प्लस वन। इस वन की जगह हम लोग वन बाई वन लिख सकते हैं, इस वन के नीचे वन लिख सकते हैं, ठीक। ये वन इस वन में मल्टीप्लाई होगा तो वन हो जाएगा, बीच में माइनस, ये कॉस थीटा इस वन में मल्टीप्लाई होगा तो कॉस थीटा हो जाएगा, whole divided by cos theta multiply by one that is cos theta, ठीक। अब बड़ा वाला डिवीजन, ये वन इसमें मल्टीप्लाई होगा तो वन आएगा, बीच में प्लस, ठीक, ये कॉस थीटा इस वन में मल्टीप्लाई होगा तो क्या आएगा cos theta divided by cos theta multiply by one that is cos theta, ठीक। ये कॉस थीटा ये कॉस थीटा कैंसिल हो जाएंगे तो क्या बचेगा हमारे पास one minus cos theta one plus cos theta, ठीक। प्रूफ देखिए, प्रूफ में वन प्लस कॉस थीटा नीचे आ चुका है, ठीक। हमें वन माइनस कॉस थीटा को हटाना है, तो कैसे हटाएंगे, ऊपर नीचे वन प्लस कॉस थीटा से मल्टीप्लाई कर देंगे।
देखिए यहाँ माइनस है तो हमने प्लस से मल्टीप्लाई किया है तो क्या हो जाएगा, ऊपर क्या हो जाएगा, a minus b, a plus b, that is a square minus b square, a square minus b square मतलब one square minus cos square theta, ठीक, divided by one plus cos theta, one plus cos theta, that is one plus cos theta का होल स्क्वायर, ठीक, is equal to one square मतलब वन ही होता है, ठीक, one minus cos square theta क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा, इसे हम लोग साइन स्क्वायर थीटा लिख देंगे, divided by one plus cos theta का होल स्क्वायर, ठीक। इस साइन स्क्वायर थीटा को हम लोग साइन थीटा का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब देखिए ऊपर भी पावर टू है, डिनोमिनेटर में भी पावर टू है, इसे हम लोग कैसे नहीं लिख सकते हैं, sine theta divided by one plus cos theta का होल स्क्वायर, और यही हमारा आर एच एस है, इसलिए हमारा प्रूफ कंप्लीट होता है।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।